ओम शांति। एवरी सैटरडे हम अव्यक्त मुरली मंथन करते हैं और आप सबके प्रश्न भी हमारे पास आते हैं। तो ऐसे ही इस सीरीज में आज पुनः हमारे साथ आदरणीय राजू भाई जी हैं मधुबन से। तो राजू भाई का हम बहुत बहुत वेलकम करते हैं। वेलकम राजू भाई, इस सीरीज में आप भी हमारे साथ जुड़े। तो जैसे कि पता है कि हमें ये जो मंथ चल रहा है सर्व के प्यारे चल रहा है और फरिश्तों के ऊपर हम मुरलियां ले रहे हैं। तो अव्यक्त बाप दादा ने फरिश्ता बनने के लिए हमें बहुत सारी बातें बताई हैं और अब भी बाबा हमको फरिश्ता हम कैसे बन सकते हैं बार-बार हमें बातें बता रहे हैं कि कैसे हम अपने योग से या अपनी धारणाओं से उसको प्रत्यक्ष करें, बाबा का नाम बाला करें। तो आज भी हम बहुत सुंदर मुरली मंथन करने जा रहे हैं और हमारे साथ आदरणीय राजू भाई जी जुड़े हैं। तो सबसे पहले मैं उनका परिचय देना चाहूंगी। वैसे तो राजू भाई जी को पूरे यज्ञ में हम सभी जानते हैं और मुरली वाले राजू भाई के नाम से आपको जाना जाता है। आपको बाप दादा ने दिव्य दृष्टि, दिव्य बुद्धि का वरदान भी दिया है और आप बहुत ही बाल्यकाल से अपने पेरेंट्स के साथ इस ज्ञान को लेते आए और फिर कुछ ही समय बाद जब आपने अपनी पूरी एजुकेशन की, आपने अपना जीवन परमात्मा की सेवा में समर्पित किया और समर्पित ही नहीं किया, लेकिन आज पूरा यज्ञ ब्राह्मण परिवार सारा आपको जानता है कि मुरली अगर मिलेगी तो राजू भाई के डिपार्टमेंट से मिलेगी या राजू भाई से मिलेगी। तो ऐसे हमारे आदरणीय राजू भाई हमारे साथ हैं। आपका मनन चिंतन जब भी हम बहनों की भट्टी में जाते हैं या जब भी हम मधुबन जाते हैं तो सदा ही हम सुनते हैं कि आपने बाबा के साथ, मम्मा के साथ जो पालना ली वो भी आप बताते हैं। और साथ ही साथ एक बहुत अच्छी बात है, जब से अव्यक्त बाप दादा की पदरामणि हुई, शुरू हुआ ये पदरामणि होना, तो उस समय से लेकर आपने बाबा की डायरेक्ट मुरली लिखना शुरू किया, टाइपिंग शुरू करी और इतना ही नहीं, पूरे ब्राह्मण परिवार को अव्यक्त बाप दादा की मुरली चलती ही है और उसी के बाद तुरंत वो मुरली हम सब तक पहुंचती है। और तभी नहीं पहुंची, लेकिन अब तक भी ईमेल के थ्रू भी आप देखेंगे तो हमें साकार मुरली भी पहुंच रही है। तो ऐसे हमारे भाई जी का, जो बाबा की मुरली, जो ब्राह्मण परिवार के लिए कहें एक किरण है, आशा की किरण, या कहें डोज है डेली की, वो हमें आपसे मिलती है। तो आज हम सुनते हैं आपसे कि आपने जो बचपन से इतनी यज्ञ में पालना ली, बाबा का प्यार लिया, अव्यक्त बाप दादा के वर्जन्स को सुना और हम तक पहुंचाया, तो आज की मुरली में जो बहुत गहरी गहरी बातें हैं वो भी हमें आप स्पष्ट करेंगे। तो आज की मुरली का टॉपिक है अल्पकाल के नाम और मान से न्यारे ही सर्व के प्यारे बन सकते हैं, जो हमने आप में देखा है। तो मुरली की डेट है 27 नवंबर 1978। तो भाई साहब, जब हम ये मुरली पढ़ रहे थे, इसमें बहुत अच्छी बाबा ने जो बात कही वो मुरली से ही हम पढ़ते हैं और आप फिर उस पे हमें स्पष्ट करिएगा। बाबा ने कहा, हर बच्चे की गुणमाला और हर बच्चे के चरित्र, श्रेष्ठ चरित्र के चित्र बाप दादा के पास हैं। बाप दादा के पास बहुत बड़ा, बहुत सुंदर चैतन्य मूर्तियों का मंदिर कहो व चित्रशाला कहो, सदा सामने है।
ओम शांति। सबसे पहले तो मैं सभी बाबा के बच्चों को स्वतंत्रता दिवस की बधाई देता हूँ, क्योंकि पूर्व संध्या पर हम आप सबसे मिल रहे हैं। तो स्वतंत्रता दिवस बड़े उमंग उत्साह से सभी मनाते हैं। आज से 74 इयर्स पहले भारत को स्वतंत्रता मिली। अनेक परतंत्रताओं से, विदेशी आक्रांताओं से हम सब मुक्त हुए, लेकिन परमात्मा पिता जो हम सबको सच्ची स्वतंत्रता बता रहे हैं वो है विकारों से, बुराइयों से, अनेक प्रकार के कड़े संस्कारों से मुक्ति या स्वतंत्रता। तो ऐसी स्वतंत्रता जब हम सबको प्राप्त होगी तो सच्चा सच्चा राम राज्य आएगा। हमारे बापूजी परमपिता परमात्मा अभी इस नरकमयी दुखमयी दुनिया को स्वर्ग बनाने का कार्य कर रहे हैं और उनके महावाक्य जो हम सब सुनते हैं उनके अंदर बहुत गूढ़ रहस्य हैं। आज हम अव्यक्त वाणी की जो चर्चा कर रहे हैं उसमें जो बाबा ने अपनी एक चित्रशाला का वर्णन किया है, बाबा के पास अव्यक्त वतन में ऐसी सूक्ष्म मशीनरी है वॉइसलेस की शक्ति से। जैसे यहाँ साइंस की शक्ति वायरलेस की शक्ति है, ऐसे ही बाबा के पास वॉइसलेस शक्ति है, पवित्रता की शक्ति है। और उस पवित्रता की शक्ति के आधार से किसी भी बच्चे के पूरे चरित्र के सब चित्र जो भी इस सृष्टि पर हम सब कर रहे हैं, बाबा इमर्ज करके देख सकते हैं। हमारे गुणमाला को भी देखते हैं कि कौन सा बच्चा कितना विशेष है, कितना महान है। तो बाबा के पास अपने सभी बच्चों की गुणमाला और चरित्रमाला के बहुत सुंदर चित्र उनके चित्रशाला में रहते हैं और जब देखना चाहें तब देख सकते हैं।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। और हमको आपने ये स्मृति भी दिलाई कि कल स्वतंत्रता दिवस है, 15 अगस्त है, तो उसकी भी आपने हमें बधाई दी और विशेष दी, क्योंकि बाबा ने सदैव ही कहा है कि अपने गुणों से हम इतने सजे रहें कि हम सच्ची स्वतंत्रता को मना सकें और हम सब ब्राह्मण परिवार में उस फ्रीडम को कहें, इंडिपेंडेंस डे को कहें, हम मनाते हैं, हर दिन मनाते हैं। तो जैसे आपने चित्रशाला की बात हमें बताई, तो भाई साहब इसमें बाबा ने कहा तो बच्चे उल्हानों की माला पहनाते, बाप विजयी माला पहनाते। बहुत होशियार है बच्चे। तो किस हिसाब से बच्चे उल्हाने की माला पहनाते हैं कि बाबा हमसे ये नहीं हुआ या आपने ये नहीं किया, इसको स्पष्ट करिए।
कई बार हम बच्चे बाबा को कहते हैं कि बाबा आप अव्यक्त हो गए, हमसे मिलन साकार में नहीं हुआ। कितने प्रकार की बातें बच्चों के अंदर आती हैं। बाबा तो हम सबको कहते हैं, बच्चे तुम इतने सब बच्चों के लिए तो मैं एक हूँ, लेकिन मेरे लिए तो इतने ढेर सारे बच्चे हैं। कभी कोई बच्चों की कोई कमी, कमजोरी, कंप्लेन होती है और उनको अगर बाबा का रिस्पॉन्स टच नहीं होता तो बाबा को ही उलहना देना शुरू कर देते हैं। कमी हमारी होती है लेकिन हम उलहना बाबा को देते हैं कि बाबा आपने ऐसा किया, आपने ऐसा किया। कई बार कोई भी परिस्थिति आती है, हम बाबा के साथ का अनुभव करना चाहते हैं, मदद चाहते हैं, लेकिन जो यथार्थ विधि है उसको हम प्रयोग नहीं करते। बाबा ऐसे अगर सबको मदद करने लगे तो उसके लिए तो सभी बच्चे हैं, लेकिन उसने एक नियम बनाया, ये कायदा है कि जो हिम्मत रखता है उसको बाबा की मदद मिलती है। इसलिए हम उलहना ही न देते रहें कि बाबा आपने मदद नहीं की, आपने सहयोग नहीं दिया। जो विधियां बताई हुई हैं अगर उनको हम पालन करते हैं तो कोई भी कंप्लेन हमारी रहती नहीं है, उलहना नहीं रहता।
तो भाई साहब जैसे आपने यहाँ पे एक बात कही विधि, कि अगर हम विधि अपनाते हैं तो एक कोई एग्जाम्पल जो विधि अपनाने की बात है उसको आप हमें बताएंगे।
जैसे हम बाबा से कहते हैं, बाबा हमारी ये कार्य आप कर दो, मदद करो, मेरा योग सहज लग जाए। लेकिन योग की सहज विधि बाबा ने बताई है कि बच्चे अपने को इस देह से न्यारी एक आत्मा समझो।
हम्म।
जब तक हम अपने को आत्मा नहीं समझ रहे हैं तब तक कनेक्शन जुटेगा ही नहीं। आज हम अगर दो तारों को भी करंट के लिए जोड़ना चाहते हैं तो उसकी विधि आनी चाहिए। ऐसे नहीं रबड़ को उतारा नहीं और ऐसे ही हम तार जोड़ दें और कहें हमें पावर हाउस से लाइट नहीं आ रही। तो विधि है कि तार को तार से जोड़ना है। तो परमात्मा से जो शक्ति लेनी है, सकाश लेनी है, मदद लेनी है, उसकी विधि को यथार्थ सीखना होगा कि हम अपने को देह से न्यारा आत्मा समझें, आत्मा समझ करके बाबा को याद करें तो अपने आप उसकी शक्तियां करंट आएगी, उलझना समाप्त हो जाएगा।
समाप्त हो जाएगा। बहुत अच्छा। तो जैसे आपने उलहने की बात कही कि हम जब विधि को अपनाते हैं तो सिद्धि भी प्राप्त होती है और जो हम चाहते हैं बाबा से, चाहे शक्ति के रूप में चाहे गुण के रूप में, वो हम बच्चों को प्राप्त भी होता है। तो उसमें बाबा ने कहा कि कभी-कभी बच्चे क्या करते हैं, अपने जीवन के कर्मों की कहानी जानने वाले त्रिकालदर्शी बने हो ना, तो बाप दादा ने कहा तो अभी हर कर्म अन्य आत्माओं के कल्याण प्रति कार्य में लगाओ, अपनी कहानी ज्यादा वर्णन ना करो, मेरा भी कुछ करो व मेरा भी कुछ सुनो, मेरे फैसले करने में समय दो, अब अनेकों के फैसले करने वाले बनो, हर एक के कर्म गति को जान, गति सतगति देने के फैसले करो, फैसिलिटीज ना लो, अब तो दाता बनकर दो।
बहुत गहरी बात बाबा हम सबको कह रहे हैं कि आप बच्चे बाप समान बच्चे हो। बच्चों को हमेशा बाप की यही आस रहती है, ये मेरे समान बने, और समान बच्चे जैसा बाबा का कर्तव्य है उसमें फॉलो करें। कई बार हम अपनी कंप्लेन करते रहते हैं, हमें मदद करो, हमें सहयोग दो, हमारी स्थिति अच्छी बना दो। तो परमात्मा कहता है आप अपने में ही मेहनत करते रहोगे या इतने बड़े विश्व का कल्याण करना है, इसकी गति सदगति करनी है, उसके लिए आप अगर सेवा में लग जाओगे, विश्व कल्याण की सेवा में लग जाओगे, तो आपका कल्याण तो उसमें समाया हुआ ही है। ऐसा नहीं मैं अपने में ही लगा रहूं, अपनी कमी कमजोरी का वर्णन करता रहूं और उसी को समाप्त करने में हमारा ये संगम का समय व्यर्थ चला जाए। इसलिए परमात्मा चाहते हैं कि बच्चों को विश्व कल्याण की सेवा में लग जाना चाहिए। गति सदगति देने की सेवा अगर हम करेंगे तो हमारी गति सदगति तो नेचुरल हो ही जाएगी। इसलिए अपनी कमी कमजोरियों को ही हम न सोचते रहें, उसका ही चिंतन न करें, हम विश्व कल्याण के कार्य में मदद करें और उसमें लग जाएंगे तो छोटी-छोटी बातें अपने आप समाप्त हो जाएंगी।
भाई जी यहाँ पे प्रश्न है जो आपने कहा कि विश्व कल्याण की सेवा में हमें लग जाना चाहिए ताकि छोटी-छोटी बातों से हम किनारा कर लें। और बाबा ने भी ये कहा कि कल्याण करें। लेकिन जब हम मुरली सुनते हैं, चाहे साकार मुरली चाहे अव्यक्त बाप दादा की मुरली, तो बाबा कहते हैं आप अपने आप को पहले समय दो, अपनी स्थिति बनाओ, अपना योग करो, पहले खुद पढ़ो फिर औरों को पढ़ाओ। तो यहाँ पर दो बातें हैं, या हम विश्व कल्याण की सेवा करें या अपने लिए पहले समय निकालें, अपने को ठीक करें।
दोनों बातें यथार्थ हैं, क्योंकि बाबा हम सबको समय प्रमाण हर प्रकार की ट्रेनिंग देते हैं।
हम्म।
जब हम शुरू शुरू में आते हैं, हमें इतना पता ही नहीं है विश्व क्या है, उसका कल्याण कैसे करना है, तो बाबा कहता है बच्चे पहले अपने को ठीक करो, अपने को सुधारो, अपने को शक्तिशाली बनाओ। लेकिन जब हम बड़े हो गए, जब हम आगे बढ़ रहे हैं और समय हम देख रहे हैं बहुत अंतिम समय समीप आ गया है और हम हदों में ही लगे रहेंगे, अपनी कमी कमजोरी को मेहनत करके ख़त्म करते रहेंगे, तो हम इस सेवा से वंचित हो जाएंगे।
हम्म।
इसलिए बाबा कई बार एक बहुत अच्छी युक्ति बताते हैं। मान लो आपके जीवन के अंदर वो धारणाएं नहीं हैं, लेकिन आप दूसरों को बता रहे हो ये करना चाहिए, ये करेंगे तो अच्छा है, और उसने अगर उसको फॉलो कर लिया तो उसके अंदर के परिवर्तन की जो दुआएं हैं वो आपको मिल जाएंगी और आपको उन दुआओं के आधार से बहुत सहज हो जाएगा, आपकी कमी अपने आप समाप्त हो जाएगी। तो हम कमियों के पीछे न लगे रहें कि हमारे अंदर तो है ही नहीं, मैं दूसरों को कैसे कहूँ, बाबा तो कहता है पंडित नहीं बनना चाहिए, लेकिन बाबा कहता है मान लो मेहनत करने के बाद भी आपकी कोई कमी रह गई, मान लो मेरे अंदर गुस्सा है और गुस्से को हम जीत नहीं पा रहे हैं, लेकिन हम दूसरों को जब प्यार से कहते हैं भाई गुस्सा करने से ये नुकसान होता है, ये नुकसान होता है, तो बाबा कहता है पहले तो तुम्हारे कान सुनते हैं ना, और जब आपके कानों में जा रहा है तो आपका परिवर्तन होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मान लो उसने गुस्सा जीत लिया, गुस्से को खत्म कर लिया, तो उसके परिवर्तन की दुआएं आपको मिल जाएंगी और उससे आप सहज ही अपने क्रोध को जीत सकेंगे।
बहुत अच्छा, बहुत सुंदर और सरल तरीके से आपने इसको स्पष्ट किया। और जो भाई बहनें इसको सुन रहे हैं, जिनके भी प्रश्न हम तक आ रहे हैं, हम समझते हैं आपके प्रश्नों के उत्तर भी साथ-साथ बाबा की जो बहुत सुंदर आज की मुरली है उसमें मिल रहे हैं। वैसे एक बहुत ही गहरा प्रश्न, क्योंकि सर्व के प्यारे बनने का हम ये मंथ लिया है कि सर्व के प्यारे जो फरिश्ते का एक स्वरूप है, तो उसमें बाबा ने कहा जैसे बाप नाम रूप से न्यारे हैं तो सबसे अधिक नाम का गायन बाप का है, वैसे ही अल्पकाल के नाम और मान से न्यारे बनो तो सदा काल के लिए सर्व के प्यारे स्वतः बन जाएंगे। इसको बहुत गहराई से आप स्पष्ट करिएगा क्योंकि ये बहुत भाई बहनों का प्रश्न आया है।
वैसे तो परमात्मा कहता है कोई भी चीज नाम रूप से न्यारी होती नहीं। परमात्मा का भी नाम है, उसका रूप भी है, लेकिन निराकार होने के कारण भक्तों ने समझा है कि शायद निराकार है इसलिए उसका रूप ही नहीं है, आकार ही नहीं है।
हम्म।
है तो आकार, बिना आकार के ज्योति बिंदु स्वरूप तो हम कहते ही हैं। तो नाम रूप है, लेकिन नाम, मेरा नाम हो उसकी इच्छा नहीं है। इच्छा मात्रम अविद्या की स्थिति होने के कारण आज हम देख रहे हैं, पहले जैसे साकार बाबा का मैं मिसाल बताता हूँ। साकार में जब बाबा थे तो अपना फोटो भी किसी को खींचने नहीं देते थे। क्या बच्चे इस शरीर का फोटो खींच रहे हो, इसको थोड़ी याद करना है। लेकिन आज हम देखते हैं बाबा ने इतना त्याग किया, इतना सबको कंट्रोल किया, तो आज हर घर में बाबा का फोटो है।
हम्म।
माना उस त्याग का जैसे वो अपने आप प्रत्यक्ष फल मिला है।
हम्म।
ऐसे ही बाबा कहते हैं बच्चे, शिव बाबा के नाम रूप को सब कहते हैं वो नाम रूप से न्यारा है, लेकिन हर घर में हर एक के दिल में बाबा बसता है, उसका नाम रहता है, उसके बिना उसका काम ही नहीं चलता। तो परमात्मा ने अपने नाम रूप को या ब्रह्मा बाबा ने अपने नाम रूप को छिपाया, लेकिन छिपाते हुए भी वो छिप नहीं सका। हम बच्चों को कहता है बच्चे, अल्पकाल की महिमा आपने थोड़ा सा किया और कोई ने आपकी महिमा कर दी, आप खुश हो गए। जैसे आपने जो किया उसका कच्चा फल आपने खा लिया। इसलिए महिमा तो होनी ही है, क्योंकि कोई भी कर्म केवल एक बाबा ही है जो निष्काम करता है। हम आत्माएं जो कुछ भी करती हैं, तन से, मन से, धन से, हर कर्म का परिणाम हमें मिलना ही है। लेकिन हद की कामना रख करके मेरी महिमा हो, मेरा नाम हो, मुझे लोग जाने, मुझे स्टेज पर बुलाएं, मुझे बाबा के सामने ले जाएं, ये जो हद की कामनाएं हैं, और अगर वो पूर्ति नहीं होती, मान लो कोई कारण से मिसिंग हो गई, तो आप डिस्टर्ब हो जाएंगे। इतनी सेवाएं की और वो सेवाएं वहीं की वहीं रही और आपका मूड खराब हो गया। तो इस प्रकार की अगर कोई हद की कामनाएं हैं तो आपकी जो प्रारब्ध बननी है, जिस सेवा से आपको ऊंच पद प्राप्त होना है, उससे आप वंचित हो जाएंगे। जैसे कच्चे फल को आपने स्वीकार कर लिया। इसलिए परमात्मा कहता बच्चे हद का मान नाम इसके पीछे क्यों लगते हो, आप बेहद की सेवा में लग जाओ। भले इस समय आपको कोई जाने या न जाने, लेकिन आपका भाग्य तो ऊंचे से ऊंचा बन ही रहा है और सबके दिलों में आपका नाम आ जाएगा, क्योंकि जो करेगा उसको रिटर्न तो मिलना ही है। लेकिन इच्छा रख कर के अगर करेगा तो कभी वो इच्छा नहीं पूरी होगी तो डिस्टर्ब हो जाएगा।
हम्म।
इसलिए बाबा कहते हैं बच्चे हद की कोई भी कामना रख कर के सेवाएं नहीं करो, बेहद से करते चलो। नाम तो जो होना है होगा ही, कई बार कितनी चीजें हम सेवाएं करते हैं, उपलब्ध होती हैं, प्राप्तियां होती हैं, लेकिन हम उसके पीछे भागते नहीं हैं। भागेंगे और नहीं मिलेगी तो हम दुखी हो जाएंगे। इसलिए बाबा कहता है इच्छा मात्रम अविद्या बन करके नाम मान शान की हद की इच्छाओं का त्याग करो। बेहद में बाबा आपकी कितनी प्रशंसा कर रहा है, कितने आपको सम्मान और सम्मान दे रहा है, उसकी स्मृति में रखो तो आपको जो मान शान की इच्छाएं हैं वो समाप्त हो जाएंगी।
बहुत अच्छा, लेकिन एक प्रश्न आ रहा है कि आ, ये जो बाबा बात बता रहे हैं और आप जो स्पष्ट कर रहे हैं, ज्ञान तो है, बहुत अच्छे से समझ में भी आता है, लेकिन जब प्रैक्टिकल हम सेवा की फील्ड में आते हैं या हम आ, घर में हैं, हम सेंटर जाते हैं, तो कभी-कभी ये आता है कि दीदी हमको कुछ तो कहे, हमने इतना किया। इधर हमको बाबा की सारी बात स्पष्ट होती है ताकि हमारा उमंग उत्साह बना रहे, हम दिल शिकस्त ना हो, तो उसके लिए क्या करें?
ऐसा है कि ये तो बड़ी बहनें जो निमित्त होती हैं उनको ध्यान रखना पड़ता है और रखती भी हैं, लेकिन मान लो कोई कारण से किसी दिन नहीं पूछा या नहीं बात हो गई तो ऐसा थोड़ी डिस्टर्ब हो जाना। बाबा कई बार कहता है छुई मुई तो नहीं बनो ना, छुई मुई बच्चे बन जाते हैं, मेरे को पूछा नहीं, मेरे से प्यार से देखा नहीं, मुझे बिठाया नहीं।
हम्म।
तो ये जो हद की कामनाएं हैं ना वो आत्मा को डिस्टर्ब कर देती हैं। अगर आप बिल्कुल निसंकल्प होकर के, अरे भाई कोने में भी बैठे हो, आपके ऊपर बाबा की तो दृष्टि पड़ रही है, जहां पर भी बैठे हो, जो संतुष्ट आत्माएं होती है ना वो हद की कामनाएं नहीं रखती।
हम्म।
मैंने कई ऐसे देखे भाई बहनें जो हमारे विद्यालय के अंदर बिल्कुल गुप्त रीति से खूब करते हैं, तन से, मन से, धन से, लेकिन कभी भी उसके कारण से मुझे बहन जी पूछें, मुझे आगे बिठाएं, मेरे को थोड़ा प्यार दें, मेरे को टोली और स्पेशल दें, उसकी कामना नहीं। ये भी तो हद की कामनाएं हैं। और ऐसी कामनाएं मान लो आज बड़ी बहन है पूछ रही है और कल दूसरी बहन आएगी नहीं पूछेगी तो आप डिस्टर्ब रहेंगे, आपको प्राप्ति नहीं होगी, आप बाबा के ज्ञान से अपने ऊंचे भाग्य से वंचित हो जाएंगे।
हम्म।
इसलिए किसी भी प्रकार की हद की कामना न रखो। बाबा बैठा है, ऊपर से देख रहा है, आपको सब प्रकार से आंतरिक सुख की, खुशी की, दुआओं की अनुभूति होगी, योग सहज लग जाएगा।
बहुत अच्छा। तो जैसा आपने कहा उसमें और स्पष्ट हुआ, बाबा ने भी ये कहा कि त्याग करो तो भाग्य आपके आपे ही पीछे आएगा। इच्छा अच्छा कर्म समाप्त कर देती है, जैसा आपने अभी स्पष्ट किया। इसलिए इच्छा मात्रम अविद्या, इस विद्या की अविद्या, इस विद्या की
ये जो इच्छाएं, यही हद की इच्छाएं हैं। और ये हद की इच्छाओं की अगर अविद्या हो गई, जैसे हमको इसका पता ही नहीं है, कई बाबा के ऐसे बच्चे यज्ञ में हैं जिनको कभी कोई इच्छा रही नहीं है कि हमें स्टेज पर बुलाया जाए, हमें सम्मान दिया जाए, हमें सौगात दी जाए।
हम्म।
बहुत गुप्त रीति से आज जो एक बहुत सुंदर मिसाल मैं आपको बताता हूँ।
आज हम ताजमहल का फोटो लेते हैं, बहुत सुंदर ताजमहल बना है, बहुत महिमा हम कर रहे हैं, लेकिन कभी ये सोचा है ताजमहल किस फाउंडेशन पर खड़ा हुआ है?
हम्म।
उस फाउंडेशन का तो कोई फोटो निकालता ही नहीं। आज जो इतना बड़ा यज्ञ का विस्तार हुआ है, आज हमें दिखाई देता है ये फलाना भाई ऐसा कर रहा है, वो ऐसे कर रहे हैं, वो ऐसे कर रहे हैं, लेकिन जो इसके फाउंडेशन में है वो तो नीचे हैं और उनकी फोटो, उनका नाम कहीं आ ही नहीं रहा है, और उसके आधार से पूरी बिल्डिंग खड़ी हुई है, इतना बड़ा यज्ञ खड़ा हुआ है।
हम्म।
तो वो यज्ञ के जो फाउंडेशन है, पिल्लर है, वो कभी मान शान के पीछे नहीं जाते, बहुत त्याग वृत्ति से उनका अपने आप भाग्य बनता है, उसके आधार से यज्ञ आगे बढ़ रहा है।
हम्म।
तो यज्ञ में हमारी दादियों ने जो त्याग किया है, बलिदान किया है, हम आज देख रहे हैं, हम भाग्य खा रहे हैं, लेकिन त्याग करने वाली आत्माओं ने कभी अपना नाम किया ही नहीं है कि मेरा नाम हो जाए।
हम्म। बहुत अच्छा। तो वैसे लास्ट पूछती हूँ कि जैसे बाबा ने कहा किसी भी प्रकार के मांगने वाले स्वयं को तृप्त आत्मा अनुभव नहीं करेगा, तो सदा सर्व प्राप्तियों से आत्मा, सर्व प्राप्तियों से तृप्त आत्मा बनो। ब्राह्मण जीवन का स्लोगन है अप्राप्त नहीं कोई वस्तु मास्टर सर्वशक्तिवान के खजाने में। तो सर्व के प्यारे जो हम मुरली का ले रहे हैं और नाम मान शान से न्यारे की बात कर रहे हैं, तो ये किस हिसाब से कनेक्ट होता है सर्व के प्यारे बनने में?
ऐसा है कि जो हमें परमात्मा से अविनाशी प्राप्तियां हो रही हैं, हम उसका चिंतन करें, उस खजाने को अंदर अंदर बढ़ाएं, दूसरों को दान करें, देते चलें, तो हम अपने आप को भरपूर अनुभव करेंगे। सर्व प्राप्तियों से संपन्न ये जीवन है। ब्राह्मण जीवन के लिए कहा जाता है, जैसे देवताओं के लिए हम पहले कहते थे अप्राप्त नहीं कोई वस्तु देवताओं के खजाने में, वर्तमान समय परमात्मा अपने ब्राह्मण बच्चों के लिए कहते हैं, बच्चे कोई भी शक्ति, कोई भी गुण, कोई भी अप्राप्ति आप ब्राह्मणों के जीवन में नहीं है।
हम्म।
जब हम इन प्राप्तियों को, जो अविनाशी प्राप्तियां परमात्मा से हुई हैं, उनका चिंतन करते हैं, सुमिरन करते हैं, उसका दान करते हैं, तो हम भरपूर रहते हैं। और जो भरपूर आत्माएं हैं वो किसी के आगे हाथ नहीं फैलाती। परमात्मा अपने बच्चों को दाता बनाना चाहता है। अगर सर्व का प्रिय बनना है तो आपको दाता बनना होगा।
हम्म।
लेने की इच्छा होगी तो आपसे सब किनारा कर लेंगे। इसलिए परमात्मा हम सबको सर्व का प्रिय बनने की विधि बताते हैं।
हम्म।
जो कुछ आपके पास है उसका दान करो। दो गुण हैं, शक्तियां हैं, ज्ञान धन है, स्थूल धन भी है, अगर सेवा में लगाएंगे तो नेचुरल है, जिनको आपसे कोई प्राप्ति होगी वो आपको दुआएं देंगे, आपको स्नेह देंगे। तो अगर स्नेह प्राप्त करना है, सर्व के प्यारे बनना है, तो एक संस्कार बनाना है। दादियों ने ये संस्कार बनाया कि उन्होंने सबको दिया और देने के कारण सबके प्रिय बन गए। अगर लेने की इच्छा होती तो सब न्यारे हो जाते, कोई उनको पूछता ही नहीं।
हम्म।
इसलिए बाबा हम सबको ये विधि बताते हैं, बच्चे भरपूर रहो, कोई से मांगना नहीं। ये बाबा का तो स्लोगन साकार का ही था, मांगने से मरना भला।
हम्म।
तो बाबा हम बच्चों को इतना रॉयल बनाना चाहते हैं, रॉयल बच्चे, भगवान के बच्चे किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते, कोई चीज की कामना नहीं है। बाबा से इतना सब कुछ मिला है, उसकी इच्छा मात्रा में विद्या स्थिति में हम रहें और उस प्राप्तियों के नशे में रहें, तो हम देते चलेंगे तो सबके प्यारे स्वतः बन जाएंगे।
तो जैसे भाई साहब आप बचपन से ही इस ज्ञान में आए और आपने मम्मा और बाबा की पालना ली और आपने ब्रह्मा बाबा का एग्जाम्पल भी दिया कि बाबा ने बहुत त्याग भी किया, तो आप उनके साथ रहे और ये जो त्याग की मुरली हम सुन रहे हैं, तो बाबा के साथ भी कोई ऐसी बात जो आपने देखी कि बाबा ने किया और सामने ही इतना त्याग और कोई नाम मान शान की भी आश नहीं, लेकिन बाबा सर्व के प्यारे बने। जैसे आपने एक एग्जाम्पल पहले बताया कि बाबा की फोटो अब पूरे घर में सब जगह जहां भी ब्राह्मण परिवार है, ऐसे मम्मा के साथ का कोई आपका अनुभव वो भी आप हमें बताएं।
ऐसा था कि साथ रहने का अनुभव मेरा साकार में नहीं हुआ, भले ज्ञान में मैं था लेकिन मैं लौकिक जीवन में पढ़ाई के अंदर था, इसलिए मैंने सामा, सामने आकर के सन्मुख में उनके पार्ट को नहीं देखा। पालना मिली मुझे, पत्रों के द्वारा मिली, मम्मा हमारे लौकिक घर में आई, मैं बहुत छोटा चार साल का था, वो सब हुआ है।
हम्म।
लेकिन जो आप कह रहे हैं पालना ली है साकार में, ऐसा नहीं, वहाँ मैं साथ रहा नहीं। मैं तो बचपन में स्कूल की लाइफ में घर में, लौकिक घर में था।
हम्म।
लेकिन कई उदाहरण मम्मा के, बाबा के कई सुने हैं, कैसे वो बहुत त्याग वृत्ति से, मम्मा को कोई भी अगर कोई महिमा करता था तो मम्मा कहती थी प्रभु प्रसाद दे, ये मेरी विशेषता नहीं है, तो भगवान ने दिया है, आप मेरी महिमा नहीं करो, बाबा देने वाला दाता वो है।
राइट। हम्म।
तो इस प्रकार से उनके अंदर जो त्याग वृत्ति रही, मम्मा हमेशा गंभीरता की मूर्ति रही। एक बार बाबा ने कहा, बच्ची ने कभी धन नहीं लाया यज्ञ के अंदर, धन से सहयोगी नहीं बनी, लेकिन धन देवी बन गई भविष्य के अंदर। क्यों बन गई?
हम्म।
क्योंकि इसने ज्ञान धन का जो दान किया, उस दान का भी उसको ये नहीं आया मैंने दिया है। गंभीरता की देवी, ये प्रभु प्रसाद में दे रहे हो, मेरे पास कुछ नहीं है। तो त्याग वृत्ति से गंभीरता की मूर्ति बनने से वो धन देवी बन गई। तो हम सभी भी भले कुछ भी न दें, स्थूल में भी कुछ मदद न दें, लेकिन अगर सूक्ष्म में त्याग वृत्ति है, विकारों का त्याग है, मांसान का त्याग है, तो हमारा भाग्य बनता है। अगर हम ज्ञान दान करते चलें तो हम बहुत श्रेष्ठ पद को प्राप्त कर सकते हैं।
बहुत अच्छा, और बहुत अच्छे से आपने मम्मा के, बाबा के, और अभी अगर हम देखें तो दादी प्रकाशमणि जी का ये मंथ चलता है, हम इसको हमेशा ही अगस्त महीना जब भी आता है तो दादी जी को हम याद करते हैं। और दादी ने भी मम्मा की बहुत सारी बातें जो आपने कहा कि कभी भी मम्मा ने मांगा नहीं कुछ, जो भी आया चाहे जो भी मम्मा ने किया उसने तुरंत बाबा को ऑफर कर दिया, ये सब कुछ बाबा ने कराया। तो भाई साहब लास्ट एक है मुरली में है कि अब गुहे ज्ञान के साथ साथ परिवर्तन भी गुहे करो। तो गुहे ज्ञान तो आपने बहुत अच्छे से स्पष्ट किया कि बाबा का जो ज्ञान है, अब गुहे परिवर्तन की बात क्या है?
ऐसा है कि हम ऊपर ऊपर से तो समझते हैं हमने सब बुराइयों को, विकारों को जीत लिया है, लेकिन सूक्ष्म में भी ये जो इच्छाएं हैं, कामनाएं हैं, तृष्णाएं हैं, वो अंदर अंदर रही हुई हैं। हमें बहुत सूक्ष्म चेकिंग करनी चाहिए। बाबा कहते हैं पहले ज्ञान को रिवाइज करो, रिवाइज के बाद रियलाइज करो और रियलाइज के बाद लिबरेशन में आ जाओ। तो इसलिए लिबरेशन चाहिए। गुप्त पुरुषार्थ है सब बुराइयों से, सब विकारों से, सूक्ष्म कामनाओं से, तप तृष्णाओं से हम लिबरेट हो जाएं, उनसे हम मुक्त हो जाएं। और इसके लिए हमें बहुत गुप्त तपस्या करनी होगी। एकांत में जाएं, अपने आप को देखें, अपने आप से बातें करें। जो चीजें मेरे एकाग्रता में विघ्न रूप बन रही हैं, जो अपनी तरफ पुल कर रही हैं, खींच रही हैं, उनको समाप्त करना है। ये गुप्त पुरुषार्थ है। और वो दिखावे का कोई करे कि हम मुरली सुन लिया, योग कर लिया, सेवा कर लिया, ये कर लिया, उससे परिवर्तन नहीं आता। परिवर्तन के लिए हमें कुछ समय अपने को पढ़ाना होगा, एकांत में जाना होगा। और जब एकांत में जा कर के हम स्व को देखेंगे, बाबा को देखेंगे, तो जो हमारी कमियां हैं वो अपने आप परिवर्तित हो जाएंगी। इसलिए बाबा कहता है गुप्त परिवर्तन बहुत गहरा पुरुषार्थ करके अपने आप को संपन्न और संपूर्ण बनाओ।
बहुत अच्छा। तो कल जैसे आपने ही याद दिलाया कि 15 अगस्त है और बहुत अच्छी बाबा की आज की मुरली जो हम सब सुन भी रहे हैं और आप उस पर इतना सुंदर मनन चिंतन बता रहे हैं, तो हमारे लिए कल के लिए ये होमवर्क भी मिलता है कि आज हम रात से ही इसको रिवाइज भी करें और रियलाइज करें और लिबरेशन की जो बात आपने कही तो परिवर्तन करना हमारे लिए इजी हो जाएगा। तो thank you भाई साहब, आपने आज की मुरली में हमें बहुत सुंदर सुंदर बातें बताई, जो बाबा ने कहा कि बाबा नाम रूप से कैसे बाबा नाम रूप से न्यारा नहीं है, जो आपने स्पष्ट किया, लेकिन बाबा कोई नाम मान शान में नहीं आए, लेकिन आज के समय पर बाबा की हर जगह पर शिव को हम पूजा जाता है और इच्छा अच्छा कर्म समाप्त कर देती है, इसलिए इच्छा मात्रम हम अविद्या बने, ये भी बाबा की मुरली में आज आपने स्पष्ट किया। और मम्मा की बहुत सुंदर बात कि मम्मा ने कोई भी एप्रिसिएशन अपनी तरफ नहीं रखा, जो भी मम्मा को एप्रिसिएशन मिला या अच्छाई मिली वो उसने तुरंत बाबा को आगे कर दिया कि ये सब कुछ बाबा का है। तो ऐसे ही आप हमारे साथ फिर से जब भी हम कभी बुलाएं तो आप आइएगा, और हम भाई बहनें जो आप सुन रहे हैं, आप पुनः हम सबके लिए जो इतनी प्रेरणादायक आपने आज की मनन चिंतन की पॉइंट्स हमें बताई, हम ज़रूर इसको करेंगे। और अभी हम दो मिनट परमात्मा को याद भी करते हैं। तो भाई साहब आप हमको गुड नाइट मेडिटेशन भी हम यहीं पे साथ साथ करते हैं, तो वो भी आप हमको कराइए।
ओम शांति। सभी अपने आप को इस शरीर से न्यारी एक चैतन्य लाइट स्वरूप चमकता हुआ सितारा भ्रुकुटी आसन पर विराजमान चैतन्य स्वरूप में स्थित होकर अपने मन और बुद्धि से इस जगत के पार, सूर्य चांद तारागणों से भी पार, अपने अव्यक्त लोक में बाप दादा के सन्मुख अनुभव करो। बाप दादा का वरदानी हाथ, उनकी स्नेह भरी शक्ति, उस स्नेहमयी शक्ति का अनुभव करो, उस अनुभव में समा जाओ।
ओम शांति। Thank you, आप हमारे साथ जुड़े। और ऐसे ही, क्योंकि ये फेस्टिवल की सीरीज कहें या इंडिया में अगस्त के महीने में हमेशा ही हम याद करते हैं, स्वतंत्रता दिवस आता है और उसके बाद राखी भी आती है। तो आप नेक्स्ट हमारे साथ ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अगस्त को जुड़ेंगे तो राखी की ब्लेसिंग्स भी हम आदरणीय जयंती दीदी लंदन से हमारे साथ रहेंगे और हम सबको आने वाली राखी, क्योंकि 22 अगस्त को राखी सेलिब्रेट हम इंडिया में करते हैं और 21 अगस्त को आदरणीय जयंती दीदी हमारे साथ मुरली मंथन भी करेंगे। और जैसे आज भाई साहब ने स्वतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में हमें ब्लेसिंग्स दिए, हमें आदेश दिया या हमें इंस्पिरेशंस दिए, ऐसे ही हम 21 अगस्त को भी जयंती दीदी से ब्लेसिंग्स भी लेंगे, मनन चिंतन भी सुनेंगे और हम क्या नया करें वो भी हम जानेंगे। ओम शांति।